चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा x माइनस का y माइनस का अंडर रूट के अंदर 18 बराबर में माइनस वाई, एक्स प्लस का y माइनस का थ्री अंडर रूट में two is equal to one, then the value of twelve x y bracket के अंदर x का स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर। यानी इसको सॉल्व करना और बताना कि इसका राइट आंसर क्या है, यानी कि x और y की वैल्यू मुझे निकालनी है। तो मैं इसको लिख सकता हूँ आपका x माइनस का y बराबर में हो जाएगा माइनस का वन और प्लस का, इसको लिखूंगा तो ये नाइन इंटू में टू, यानी कि ये थ्री इंटू में थ्री का फैक्टर हो जाएगा, थ्री बाहर आ जाएगा तो थ्री अंडर रूट में आपका टू इसकी वैल्यू चाहिए। X प्लस का y बराबर में हो जाएगा आपका वन प्लस का थ्री अंडर रूट में आपका टू, ये इसकी वैल्यू हो जाएगी। अगर मैं इन दोनों को ऐड करता हूँ तो ये y से y कट जाएगा, तो मेरे पास में टू एक्स बराबर में हो जाएगा आपका ये वन और माइनस का वन कट जाएगा तो सिक्स अंडर रूट में आपका टू हो जाएगा, तो दो तीन छः, यानी x की जो वैल्यू आएगी थ्री अंडर रूट में टू इसकी वैल्यू आ जाएगी अभी आपकी। अगर इस वाली वैल्यू को मैं यहाँ रखूँगा तो ये मेरे पास में माइनस का y बराबर में हो जाएगा माइनस का वन प्लस का थ्री अंडर रूट में आपका टू और माइनस का ये हो जाएगा उधर जाकर थ्री अंडर रूट में आपका टू, इससे कट जाएगा तो y is equal to में कितना आ जाएगा आपका वन, यानी y की तो वैल्यू मेरे पास में आ गई वन, y की वैल्यू तो मेरे पास, y की वैल्यू तो आ गई मेरे पास में आपका वन और x की वैल्यू आ गई मेरे पास में थ्री अंडर रूट में आपका टू, और ये इसका स्क्वायर है यहाँ पर और ये इसका स्क्वायर है। इसी को अब सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर ट्वेल्व इंटू में थ्री अंडर रूट के अंदर आपका टू है, इंटू में वन हो जाएगा आपका, और ब्रैकेट के तीन तीन नौ और नौ दूनी अट्ठारह माइनस का वन, तो ये बारह तीन छत्तीस इंटू में सत्रह इंटू में अंडर रूट में आपका टू हो जाएगा, तो छत्तीस इंटू में सत्रह तो छः सत्ते बयालीस, सात इक्कीस पच्चीस, छत्तीस, तो ये हो जाएगा आपका दो, ये छः पाँच ग्यारह, पाँच और एक छः, यानी कि six one two under root में आपका टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन डी जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।